ये देख लो जी अपने खेत का हाल, Kisan की फसल पर कुदरत की मार। ये देख लो भाई, तीन दिन हो गए लगातार पाला पड़ता नहीं। पाला का मतलब है भाई बर्फ़ पड़न लाग रही है, सूखी बर्फ़। और देख सको पत्ते कितने, तीन दिन हो गए जमा फूक दिए। जिस तरह आग जलाया पाछे झुलस जाए ना सबकी में, उस तरह देखियो सारी फ़सल बिल्कुल काली होगी, ऊपर से एकदम से नाश हो गया है। ये देखो बड़ा बुरा हाल हो गया भाई, तीन दिन हो गए लगातार। धुंध ठीक थी अच्छा है, धुंध में नुकसान तो को नहीं होया करता, लेकिन अब तो बहुत बुरा हाल हो गया, सफ़ेद चादर बिछ गई। ये देखो भाई घास के ऊपर जमा सफ़ेद चादर बिछा रखी, इतनी बर्फ़ गिर रही है। और यह बर्फ़ को नहीं, या किसाना के ऊपर कुदरत की मार है। जमानू धोला हो रहा है सारा सौदा। तीन दिन हो गए लगातार खेतों में इतना पाला पड़ रहा है जिसकी कोई हद नहीं। ये अपने दो खेत है, एक तो ये वाला खेत है भाई, इसमें भी कुदरत की मार बहुत है, और दूसरा खेत है ये, इसमें देख सके पत्ते जमानू झुलस गए हैं, जिस तरह आग लगाया पाछे पत्ते झुलस जा रहे हैं, काले हो जाया करें, उसी तरिया कितने करड़े पत्ते हो रहे हैं, बिल्कुल नाजुक पत्ते तो हुए हैं। और इस पर पड़ गई बर्फ़, और बर्फ़ पड़ने से फिर निकला घाम, धूप निकल से एकदम से झुलस गए हैं। और फ्रूट देखियो कितना बढ़िया आया हुआ है इस पर, दो तीन हार्वेस्टिंग हमने कर ली है इसकी। और अब देख सको इसके कितने हरे भरे खेत थे, कितने काले हो गए हैं। हमारे हमारे को नहीं हो हमारे इलाका में जितने भी खेत हैं, चप्पल कद्दू के, चिकोतरे के, टिंडे के, सब में यही हाल है भाई। लगातार तीन दिन से लगातार पाला पड़न लग रहा है और खेत का नाश हो लिया जमा। और चप्पल चप्पल कद्दू की फ़सल में नहीं है भाई, आलू की फ़सल में भी, आलू की फ़सल में भी यही हाल है। देख सको फ्रूट लगा हुआ कितना बढ़िया, लेकिन करे क्या, पंद्रह बीस दिन और पीछे चली गई भाई हमारी खेती। बस चारा तो क्या है, इसी धरती माता ने देना, इसी भगवान ने देना है। Kisan का तो सारा मेहनत है, सारी खेती है, सारा जो धन है वो खुले आसमान के नीचे भाई। कभी कुदरत की मार, कभी बारिश की मार, कभी गर्मी की मार, कभी आवारा पशुओं की मार, सारी झेलनी पड़े भाई। कोई बात नहीं, यह धरती माता देने वाली है, भगवान ने सबका बाँध रखा भाई, इतना इसने मिलेगा, इतना इसने मिलेगा। तो भाई ये तो थी चप्पल कद्दू की फ़सल जो सारी लगभग ख़राब तो हो ही गई है। पंद्रह बीस दिन बाद दोबारा इसमें खाद पानी डालेंगे, निराई गुड़ाई कराएँगे। मेहनत थोड़ी सी और बढ़ गई है, खर्चा थोड़ा और बढ़ गया है। और इसके बाद जो अपने आलू की खेती है ना, वो उसमें भी यही हाल है भाई।
आलू के पत्ते भी ऊपर से झुलस गए हैं, वो भी अपने आगे चल के दिखाओगे उनका क्या हाल होया है। ये देखो जी, ये आ गई है आलू की खेती और वे है चप्पल कद्दू खेत, ये है आलू के खेत। लेकिन ऊपर से वो हाल है भाई, बिल्कुल जो ना सफ़ेद चादर बिछा रखी है इसके ऊपर, पत्ते जमा काले हो लिए झुलस के। ये देखियो कितनी पाला पड़ रहा है भाई। और ऊपर से भी देखिए, दूसरी तरफ मैं दिखाऊं अपने, सूर्य देवता भी धूप भी निकल चुकी है और इधर बर्फ पड़ी हुई है। अभी जैसे ही धूप निकलेगी तुरंत ये काले हो जाएंगे, झुलस जाएंगे, जैसे आग लगा दी हो इसके ऊपर। दूर दूर तक जहाँ तक नज़र जाती है वहाँ तक आपको सफ़ेद चादर बिछी हुई मिलेगी। सुबह का टाइम है और फसलों पर बड़ा बुरा हाल है भाई। इससे अच्छी धुंध ही ठीक थी भाई, धुंध में चलो नुकसान तो कोनी होया करता, लेकिन अब की बात तो सभी फसलों में बहुत ज़्यादा नुकसान है।